और मुख्यमंत्री साहब तक ये मुद्दा पहुंचेगा तो ज़ाहिर तौर पर, क्योंकि मुख्यमंत्री जी की आजकल सीआईडी जो है, बड़े अच्छे तरीके से, बड़े अच्छे ढंग से जो है काम कर रही है और इस अच्छे ढंग से काम करने का मतलब कि अगर ये मुद्दा सीएम साहब तक पहुँच जाता है तो बड़े बड़े जो मगरमच्छ हैं वो घेरे में आ जाएँगे। ज़्यादा भूमिका नहीं बांधता, लेकिन बात शुरू करता हूँ आईएएस धर्मेंद्र सिंह से। पानीपत के डिप्टी कमिश्नर रहे हैं और नगर निगम का अतिरिक्त कार्यभार उनके पास रहा है और जिस दौरान अतिरिक्त कार्यभार उनके पास रहा, उस दौरान 10 करोड़ रुपए के 10 करोड़ रुपए के बिल पास करके वो यहाँ से चले गए। और बताया ये जा रहा है, जो पुख्ता सूत्र हैं जो बता रहे हैं कि वो 10 करोड़ रुपए जो आ, पास किए गए उन दोनों में, उन वहाँ छोटे मोटे अफसर भी साथ में थे, छोटे भी, मोटे भी, बड़े भी, उनको भी पता था कि क्या हुआ है। और साथ में ऐसा बताया जा रहा है कि जिन जहाँ पर कुछ बना भी नहीं उसकी पेमेंटें जो हैं वो जारी कर दी गई। इस मामले में हमने आ, कल जो सीनियर डिप्टी मेयर है दुष्यंत भट्ट से, उन्होंने भी बातचीत, हमने बातचीत की और उनसे सबूत मांगे, लेकिन जहाँ पर उन्होंने बात रखी है उन्होंने आगे लेटर लिखवाया है, अभी वो सबूत हमारे पास आने बाकी हैं, भी किस आधार पर वो दस करोड़ रुपए जो है जारी किए गए। अब बड़ी बात यह है कि पानीपत नगर निगम, पानीपत का नगर निगम हमेशा सुर्खियों में क्यों रहता है, क्यों बदनामी का टीका जो है नगर निगम पर लगा हुआ है? अधिकतर जो अफसर यहाँ पर रह कर गए हैं उस दौरान जितनी भी पेमेंटें, जितने भी घोटाले, जितने भी भ्रष्टाचार हुए हैं, सही मायने में उन अफसरों की इंक्वायरी हो जाए और उस दौरान जितने भ्रष्टाचार हुए हैं उनकी इंक्वायरी हो जाए तो बहुत बड़ा स्कैंडल जो है आपको दिख जाएगा पानीपत में क्या हो रहा है। हालाँकि मुख्यमंत्री ईमानदारी के नाम पर उनको पता है कि सब बताते हैं, मुख्यमंत्री भी कहते हैं कि वो ईमानदार हैं और ईमानदार हैं भी। आज तक डायरेक्ट मुख्यमंत्री जी के ऊपर कोई भी ऐसा एलिगेशन नहीं लगा जिससे पूरी की पूरी सरकार जो है वो बदनाम हो जाए। लेकिन बदनाम कौन कर रहा है सरकार को, आज इसी को लेकर हम एक बड़ी बात जो है वॉइस ऑफ पानीपत आपके सामने लेकर आया है। वॉइस ऑफ पानीपत के पास कुछ ऐसे सबूत मिले हैं वॉइस ऑफ पानीपत को जिसे देखकर सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। उस पर भी चर्चा करेंगे कि वॉइस ऑफ पानीपत के पास क्या सबूत है। लेकिन अपील ये है कि इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करते रहना। पानीपत में कुछ ऐसे पार्षदों के नाम सामने आए हैं, ऐसे पार्षदों के नाम सामने हैं जो जनता के सामने तो जिसकी सफेद कॉलर है, लेकिन अंदर में वो कमीशन का मोटा गेम जो है खेल रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले के मामले, पिछले मामले की भी चर्चा जो है कर ली जाए। सेठी चौक पर ए दो आईएएस आमने सामने थे। सेठी चौक की सड़क का मामला, वहां के लोग कह रहे थे नहीं बननी चाहिए, कुछ लोग कह रहे थे बननी चाहिए। आखिरकार डीसी पानीपत के पास वो वीडियो पहुंची और वो खुद आ, मौके पर गए, मीडिया से रिपोर्ट जो उनके पास पहुंची, खुद मौके पर गए तो वहां पर भी ठेकेदार के खिलाफ एक्शन लेने के आदेश जारी कर दिए। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से सुना होगा, ध्यान से देखा होगा आपने, ठेकेदार छाती ठोक कर कह रहा है कि अफसरों ने उन्हें कहा था कि ये सड़क जो है अब बना दी जाए, लेकिन अफसर ये मना कर रहे थे कि हमने तो कहा ही नहीं था, एक साल पहले का टेंडर है। आप इस टेंडर को, इस सिस्टम को समझने की कोशिश करना कि छः छः महीने एक एक साल पहले जो है टेंडर लगा दिए जाते हैं और उसके बाद जब अंदर खाते जब ये रोड़ा बिल्कुल शांत हो जाता है तब उस पर काम होना शुरू हो जाता है। इसमें फंसता कौन है लास्ट में? ठेकेदार। ठेकेदार के ऊपर कार्रवाई के आदेश जारी कर दिए जाते हैं, लेकिन कुछ ठेकेदारों की, ठेकेदारों ने जो मुझे सबूत सौंपे हैं, जो Voice Of Panipat के पास सबूत हैं, उस सबूत के आधार पर मैं ये बात कह रहा हूं कि दो प्रतिशत कमीशन का खेल चल रहा है और मुख्यमंत्री जी आपसे नर्म निवेदन है या कोई ईमानदार अफसर है उनसे ये नर्म निवेदन है कि वो सबूत हमारे पास हैं, हम आपको सबूत दे सकते हैं, बशर्ते उन सबूतों के आधार पर आप उस पार्षद के खिलाफ, आप उस, आप उस ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई करें, एफआईआर दर्ज करें और सीधा जो है कि ईमानदारी का सबूत देते हुए उन पार्षदों को और उन ठेकेदारों को अंदर घेरें। बड़ी बात यह है कि जब किसी गली का, किसी सड़क का, किसी नाले का निर्माण होता है तब इलाके के पार्षदों से, जो संबंधित पार्षद हैं, उनसे संतुष्टि पत्र लिया जाता है कि संतुष्ट हैं आप इस काम से, और उसके बाद उसको जो है ठेकेदार को पेमेंट कर दी जाती है। कमीशन का इतना बड़ा खेल, 10 से 12 प्रतिशत जो है कमीशन नीचे से लेकर ऊपर तक जाती है, उसके भी सबूत जो है मेरे पास हैं, Voice Of Panipat के पास हैं, और उन सबूतों को भी मैं दिखाऊंगा। और बड़ी बात यह है कि पार्षद अभी दो दिन कल का ही एक मामला उठा लीजिए, तीन वार्ड तीन और वार्ड चार का जो मामला चल रहा था उसमें एक वार्ड की पार्षद, महिला पार्षद ये कह रही हैं कि मेरे वार्ड का मामला था और संतुष्टि पत्र जो है वार्ड चार के जो पार्षद है उन्होंने दे दिया। मीडिया में आई जो रिपोर्ट है, वार्ड चार के पार्षद कहते हैं कि मेरा, मेरे पास संतुष्टि पत्र मेरा लगा ही नहीं हुआ, इसकी जांच होनी चाहिए। और ऑफ the record ठेकेदार से बात करते हो, ठेकेदार कहता है कि मेरे पास सारे सबूत हैं और उसकी फोरेंसिक लैब से अगर जो जांच हो जाए तो पता लग जाए कि कौन है और कौन नहीं। असल में जितने भी ठेकेदार हैं उनको भी पता है कि कमीशन जो है दी जाती है। अब बड़ी बात है कि कमीशन का खेल अगर जो चल रहा है तो उसके बाद हम लोग क्वालिटी की बात कर रहे हैं, भी क्वालिटी होनी चाहिए, तो 10-12 प्रतिशत कमीशन देने के बाद ठेकेदार अगर जो बिल पास करवाता है तो क्वालिटी कहाँ से दे देगा। अच्छे ठेकेदार हैं जिनसे मेरी बातचीत होती है, जिनसे मेरी वार्तालाप होती है, वो इस पंगे में हाथ नहीं लगाते। वो जब तक पार्षद का पहले संतुष्टि पत्र ना आ जाए तब तक वो उस गली को, उस सड़क को पाड़ने का बा, बात नहीं करते। एक मामला अभी बाल विकास स्कूल मॉडल टाउन का चर्चाओं में है, सत्तर लाख रुपए में उस सड़क का निर्माण किया जा रहा है और जो मेरे पास सबूत है उसमें वार्ड पार्षद का संतुष्टि पत्र पहले ही दे दिया कि यहाँ पे जरूरत है सड़क की, और रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन जो आरडब्ल्यू है वहाँ की, उससे भी लिखवाया गया है कि हमारे को यहाँ पर सड़क की ज़रूरत है। लेकिन मौके पर जाकर देखते हैं सड़क पर कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है, सिर्फ हल्का फुल्का जो है पैच वर्क हो सकता है, जैसा कि पानीपत के डीसी महोदय ने सेठी चौक पर भी कहा, कहा था कि जहां जहां पैच वर्क है वहां हो सकता है, इसको पैच वर्क करके खत्म कर दिया जाए। और माननीय राहुल नरवाल जी कमिश्नर जी हैं, उनसे अनुरोध है कि जहां पर ऐसी बातें सामने आ रही है एक बार खुद जाकर वहां पर दौरा करें और आपको जो है असलियत पता लग जाएगी कि आखिरकार क्या हो रहा है। अब बड़ी बात यह है कि जैसा कि मैं अपील कर रहा हूं कि इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करें। Voice Of Panipat के पास सबूत हैं, पार्षदों की डीलिंग के सबूत हैं, कितने प्रतिशत पैसे जो हैं, कितने परसेंट कमीशन जो है पार्षद को जाता है। ठेकेदार जो है अपनी कमीशन में जो अपना उनकी बिल पास होते हैं उसमें दो प्रतिशत पार्षदों को देता है। वो वीडियो, वो सबूत जो है Voice Of Panipat के पास है, उसे जल्दी मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊंगा। लेकिन उससे पहले ये अपील मेरी है कि इस वीडियो को राहुल नरवाल जो कमिश्नर पानीपत हैं वो भी देख रहे हैं और पानीपत के डीसी महोदय के पास भी ये वीडियो पहुंच रही है और पानीपत के ईमानदार नेताओं के पास भी ये वीडियो पहुंच रही है। मेरे पास सबूत हैं, आप मेरे से सबूत ले सकते हैं और मैं आपको सबूत हैंड ओवर करने को तैयार हूं, बशर्ते कि आप उन पार्षदों पर, आप उन ठेकेदारों पर कार्रवाई करेंगे, तब मैं ये सबूत जो है Voice Of Panipat जो है ये सबूत आपको सौंप सकता हूं। सरकार को बदनाम किए जाने की जो है कोशिश की जा रही है। सरकार ईमानदार है, मुख्यमंत्री ईमानदार है, बताया जाता है कि आज तक उनके ऊपर एलिगेशन नहीं है और होने भी नहीं चाहिए मुख्यमंत्री के ऊपर, लेकिन नीचे क्या हो रहा है इसका सबूत जो है Voice Of Panipat देगा और ये सबूत आज मैं Voice Of Panipat पर नहीं चला रहा। अब आप कहेंगे भी क्यों नहीं चला रहा, इसलिए नहीं चला रहा कि मैं देखना चाह रहा हूं कि मेरे से सबूत लेकर ये जो माननीय हैं या जो अधिकारी हैं वो क्या कार्रवाई अंदर खाते कर सकते हैं। मैं आ, उस मामले में प्रशासन का साथ देने के लिए तैयार हूं, लेकिन बशर्ते कि जैसे पीछे कुछ ऑडियो वायरल हुई थी, दो परसेंट एक परसेंट कमीशन की ऑडियो वायरल हुई थी, वो ऑडियो जो है दब गई और उसमें बाद में ये आया था, जिस पार्षद महोदय की ऑडियो आई थी उसने कहा था कि इस ऑडियो की जांच होनी चाहिए। आपको भी पता है कि जांच कब होगी, कैसे होगी और कौन जांच करेगा, क्योंकि हमाम में सब नंगे हैं और जांच कौन करेगा। और Voice Of Panipat अपील कर रहा है उन माननीयों से, उन अधिकारियों से कि आप Voice Of Panipat से संपर्क कर सकते हैं, कर सकते हैं और मैं सबूत देने के लिए तैयार हूं, आप उस पर इंक्वायरी करें। सिर्फ वो वीडियो या, या जो मेरे पास सबूत हैं उनको मैं आज डिस्प्ले नहीं कर रहा, सिर्फ आगाह कर रहा हूं और रिक्वेस्ट कर रहा हूं और अपील कर रहा हूं आप ये ना समझें कि ये सिस्टम जो है Voice Of Panipat ने क्यों छुपा दिया, आपने क्यों Voice Of Panipat उसको अभी इसलिए डिस्प्ले नहीं कर रहा कि मैं चाह रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ पानीपत की जनता चाह रही है कि ये ईमानदार सरकार के पास वो सबूत जाएं, आप उस सबूत के आधार पर जो है कार्रवाई करें। मेरे को एक भी लगता है कि उसमें कार्रवाई हो सकती है तो वो मैं उसी टाइम जो है डिस्प्ले कर दूंगा। तो फिलहाल Voice Of Panipat थोड़ा इंतजार करेगा, Voice Of Panipat थोड़ा वेट करेगा, Voice Of Panipat अफसरों के रुख का देखेगा। मेरे को लगता होगा कि इस मामले में कार्रवाई नहीं हो रही तो उसी दिन उस वीडियो को, उस सबूतों को मैं डिस्प्ले कर दूंगा। तो फिलहाल इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करें और दो परसेंट कमीशन वाली वीडियो का, सबूतों का इंतजार करें। उन अधिकारियों का भी इंतजार करूंगा जो मेरे से ये सबूत मंगवाएंगे। Voice Of Panipat के लिए प्रदीप पांचाल के साथ Kulwant Singh.